जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव, कैसे हैं आप सभी? दुर्गा अष्टमी जो कि इस बारी पड़ रही है बुधवार के दिन, इस दिन कर लीजिए कुछ ऐसा खास अचूक सा उपाय जिसको करके अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार के कष्ट या परेशानी है, किसी भी प्रकार का दुख है, आर्थिक समस्या बहुत ज्यादा है, किसी ने कुछ कर करा रखा है, आपके घर में कोई नेगेटिविटी है, आपका काम बनते बनते बार बार बिगड़ जा रहा है, ऐसी कंडीशंस, ऐसी स्थिति आपके साथ भी बनी हुई है, तो इस बुधवारी अष्टमी पे जरूर से जरूर ये छोटे छोटे खास उपाय करें जो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले कि जैसे कि एक कृष्ण पक्ष की अष्टमी और एक शुक्ल पक्ष की अष्टमी पड़ती है, दो महीने में दो अष्टमी पड़ती है। ये दुर्गा अष्टमी नहीं है जो कि नवरात्रों की अष्टमी पड़ती है, ये हर महीने में दो अष्टमी पड़ती है। ये अष्टमी बहुत ज्यादा खास विशेष होती है। इसमें अगर आप माँ दुर्गा की विशेष पूजा आराधना करते तो माँ की विशेष कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहती है। बुधवारी अष्टमी जब भी पड़ती है तो आप भगवान गणेश की पूजा आराधना अगर विशेष रूप से करते हैं तो आपके जीवन की विघ्न बाधाएं दूर होती हैं। आज जो आपके साथ मैं उपाय शेयर करूंगी उसे अपना के आप अपने जीवन के समस्त कष्ट और परेशानियों को दूर कर सकते हैं। सबसे पहला कि देखिए बुधवारी अष्टमी है जो कि दुर्गा अष्टमी के नाम से भी जानी जाती है, माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। इस दिन आप माँ दुर्गा को और गणेश भगवान को पान का बीड़ा जरूर अर्पण करें। अब पान का बीड़ा आप कैसे बनाएंगे? आपको एक पान का पत्ता पूजा वाला चाहिए जिसमें डंडी होती है, खंडित ना हो, साबुत पान का पत्ता लेंगे। उस पत्ते के ऊपर आपने एक सुपारी रखनी है, दो लौंग रखनी है और पांच हरी इलायचियां रखनी है। इसको आपने जैसे कि पान का बीड़ा बनाया जाता है, इसको आपने फोल्ड कर देना है और इसमें इसको आपने भगवान गणेश को अर्पण करना है अपनी मनोकामना इच्छा बोलते हुए। और इसी तरह सेम आपने एक और बनाना है और वो आपने माँ दुर्गा को अर्पण करना है। आपके घर में जो भी माँ देवी की फोटो प्रतिमा है वहां आप अर्पण कर सकते हैं। अर्पण करें, पूजा आराधना करेंगे और उसके बाद पूरे दिन इन पान के बीड़ों को वहीं रखा रहने देंगे। आपने संध्या के समय सूर्यास्त के बाद इन पान के बीड़े को उठाना है, लाल कपड़े में लपेट के अपने धन रखने के स्थान पे रखना है। धन से जुड़ी कोई समस्या है वो अवश्य ही दूर होगी। अब बुधवारी अष्टमी है, किसी ने कुछ कर करा रखा है, कोई नेगेटिविटी है, उसे दूर करना चाहते हैं तो इस दिन एक खास विशेष उपाय करें। देखिए बुध को हम स्ट्रॉन्ग करते हैं किस तरह से, कई बार हम पान के उपाय करते हैं, फिटकरी के उपाय करते हैं और साथ में आप गाय को हरा पालक, हरा चारा खिलाते हैं, तो इससे क्या होता है कि हमारा बुध ग्रह स्ट्रॉन्ग होता है। जीवन में अगर कोई रुकावटें आ रही हैं, आपको बुध ग्रह से रिलेटेड कोई भी परेशानी है तो आप इन चीजों का उपाय कर सकते हैं। साथ में बात करेंगे कोई नेगेटिविटी है, कोई परेशानी है, समस्या है, उसके लिए आपने क्या करना है।
हर बुधवार को अगर आप ये उपाय करें, खास तौर से बुधवारी अष्टमी है तो आपने करना क्या है, सात आपको हरी इलायचियां चाहिए और चार आपको लौंग चाहिए, दोनों की संख्या मिला के हो गया ग्यारह। तो आपने इस संख्या में दोनों चीजें ले लेनी है। अब ये उपाय आपने करना क्या है, बुधवारी अष्टमी के सुबह कर सकते हैं। सबसे पहले आप चूल्हा जलाने से पहले इस उपाय को कर लें, या तो फिर रात्रि में सोने के पहले जब अपनी रसोई घर को पूरा अच्छे से साफ कर लेंगे तब आप ये उपाय दोनों समय करेंगे तो अति उत्तम होगा। आपको अपने चूल्हे के ऊपर ये सातों इलायचियां रखनी है, चार लौंग रखनी है और फिर इसे आप जो भी आप चाहते हैं, आपकी किसी भी काम में रुकावट है, आपके जीवन में कोई समस्या चल रही है, परेशानी है, आपके घर में किसी की हाई नजर दोष लग गई है, कोई बीमार रहता है, आप वो सारी चीजें बोलें और इन्हें आप जला दें। इस तरह से आप ये उपाय करें और ये जो जली हुई मतलब हरी इलायची और लौंग होगी, इसे आपने उठा के किसी भी सुनसान जगह पे फेंक देना है या किसी भी वृक्ष के नीचे फेंक दीजिए। ये उपाय आप इस बुधवार से शुरू करके कम से कम सात बुधवार अवश्य करें। इस तरह से अगर आप करते हैं तो आपके घर की नेगेटिविटी दूर होती है। साथ में बात करते हैं विशेष उपाय की। अगर आपके पास पैसा टिक नहीं रहा, आप किसी भी काम को कर रहे हैं, 99 पे पहुंच रहे हैं, फिर आपका काम एकदम बनते बनते बिल्कुल एट ए टाइम वो बिगड़ जा रहा है, या तो किसी ने टोक लगा दी, किसी ने कुछ बोल दिया, कुछ ऐसी कंडीशंस आपके साथ हो गई हैं, तो 10 हरी इलायची और थोड़ा सा कपूर ले लें, सफेद रंग के पेपर के अंदर इसे फोल्ड करें और आप रात में अपने तकिए के नीचे इसे रखकर सो जाएं। जो भी आपकी इच्छा या विश जो भी है, या आपका वो काम बन जाए जिसे आप चाह रहे थे, ऐसा सोच के आपने इसे तकिए के नीचे रख के सो जाना है। इसे कम से कम आपने 21 दिन एज it is अपने तकिए के नीचे रखा रहने देना है, आप हटाएंगे नहीं। 21 दिन के बाद आपने इसे उठाना है और इसमें जो कपूर होगा या नहीं भी तो आप उस कपूर थोड़ा सा रख के इसे जला देंगे और जो इसकी राख होगी उसे ले जाकर किसी भी बहते पानी में छोड़ देंगे। जब ये आपके तकिए के नीचे रखा रहेगा, दो चार दिन में ही आपका जो काम नहीं बन रहा था वो बनना शुरू हो जाएगा। विघ्न हटना आपके जीवन के सारे विघ्नों को हरेंगे। माँ दुर्गा की विशेष कृपा आपको प्राप्त होगी। जब माँ और पुत्र मिलके आपके जीवन की समस्याओं को दूर करेंगे तो आप समझ सकते हैं जीवन के कष्ट कैसे दूर होंगे। इसलिए कि बुधवारी अष्टमी, माँ दुर्गा की अष्टमी, साथ में बुधवार के दिन भगवान गणेश की विशेष कृपा आपको प्राप्त होगी। तो जरूर से जरूर ये छोटे छोटे से खास उपाय करें, अपने जीवन के दुखों को, कष्टों को दूर करें। इस तरह की वीडियो के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो भी आपके जीवन में ये उपाय करके परिवर्तन आते हैं फीडबैक जरूर दीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव अवश्य लिखिए।